रोज़मर्रा की लाइफ में कुकिंग से जुड़े कुछ टिप्स खाना बनाने के प्रोसेस को आसान बना देते हैं, साथ ही खाने में स्वाद भी जोड़ते हैं। ऐसे ही कुछ Cooking Tips की लिस्ट शेयर कर रहे हैं, जिसे आजमाने से न केवल खाना टेस्टी बनेगा बल्कि kitchen का काम करना भी आसान हो जाएगा। आज का हमारा टिप्स नंबर वन है, दाल बनाते समय अगर एक चम्मच देसी घी डाल दिया जाए तो न केवल दाल का स्वाद बढ़ता है बल्कि दाल कुकर की सीटी से बाहर नहीं आती, जिससे रसोई के साथ ही कुकर का ढक्कन भी गंदा नहीं होता। टिप्स नंबर टू, जब भी अदरक, लहसुन और मिर्च का पेस्ट बना रहे हो या फिर उसे कूट रहे हो, इसमें थोड़ा सा नमक डालकर पीसें। ऐसा करने से इस पेस्ट का स्वाद और महक बढ़ जाता है, साथ ही लहसुन और अदरक काफ़ी बारीक पीसना आसान हो जाता है। टिप्स नंबर थ्री, मिक्सी के जार में आम की चटनी बारीक नहीं हो रही है तो जार में थोड़ा सा नमक डालकर चला दें। इससे खट्टेपन से खराब हो रहे ब्लेड एक बार फिर से धारदार हो जाते हैं। टिप्स नंबर फोर, पापड़ खाना पसंद है तो उसे तलकर किसी एयर टाइट जार में भरें और फ्रिज में रख दें। ये कई दिनों तक क्रिस्पी बने रहेंगे और आपको बार बार इन्हें तलने की झंझट से मुक्ति मिल जाएगी। टिप्स नंबर फाइव, बहुत सारे लोग जब पूड़ी, कचौड़ी या फिर कोई स्नैक्स तलते हैं तो वो तेल ज़्यादा सोख लेता है। पूड़ी या कचौड़ी कम तेल सोखें, इसके लिए तेल में एक चुटकी नमक डाल दें। ऐसा करने से पूड़ियाँ तेल कम सोखेंगी और खाने में करारी बनकर तैयार होंगी। टिप्स नंबर सिक्स, दही अगर खट्टी हो जाती है तो उसका सिंपल सा उपाय है, दही जमाते समय आधा चम्मच चीनी डाल दें। इससे दही में मिठास आएगी और खट्टी होने से दही बच जाएगी। टिप्स नंबर सेवन, खीरा खरीदते समय हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि खीरा ना तो आकार में बहुत ज़्यादा बड़ा हो और ना ही बहुत छोटा हो। हमेशा मीडियम आकार का खीरा ही खरीदना चाहिए। बड़े और छोटे खीरे में बीज ज़्यादा होते हैं, जबकि पतला खीरा भीतर से कच्चा और कड़वा हो सकता है। टिप्स नंबर एट, खीरा खरीदते समय उसे दबाकर ज़रूर देखें। अगर खीरा ज़्यादा मुलायम लग रहा है तो वो अंदर से ज़्यादा बीज वाला और गला हुआ हो सकता है। अच्छा और फ्रेश खीरा दबाने में टाइट और कड़क होता है। टिप्स नंबर नाइन, अगर आपके घर में दालों और अनाजों को लंबे समय तक स्टोर किया जाता है तो आप इस नुस्खे को अपना सकते हैं। इसके लिए साबुत लाल मिर्च का इस्तेमाल करें। करना ये है कि सूखी लाल मिर्च को सीधे चने रखे वाले कंटेनर में डाल दें।
मिर्च की गंध से कीड़े अनाजों से दूर रहते हैं। दादी नानी भी अक्सर इस नुस्खे के बारे में बताती हैं। टिप्स नंबर टेन, चने और छोलों में कीड़ों को लगने से बचाने के लिए डिब्बे में दो चार तेज़पत्ता डाल दें। इसकी तेज खुशबू चने में आती है और उन्हें कीड़ों से भी दूर रखती है। तेज पत्ते की महक चने से नमी सोख लेती है, जिससे कीड़े नहीं लगेंगे। टिप्स नंबर इलेवन, आप चने और छोले में दालचीनी भी रख सकते हैं। इसकी महक से चने में कीड़े नहीं लगेंगे और आप लंबे समय तक इसे स्टोर कर सकेंगे। टिप्स नंबर ट्वेल्व, करेले के कड़वेपन को कम करने के लिए उन्हें हल्का सा उबाल लें और कुछ देर ठंडा होने के लिए रखें। जब ये ठंडे हो जाएं तो इसे हाथों से हल्का दबाएं और फिर इसमें से पानी निकाल लें। अब इन करेलों की भरवा सब्जी बना सकते हैं। टिप्स नंबर थर्टीन, करेले को धोने के बाद उन्हें काट कर एक प्लेट में रख लें और फिर उसमें हल्दी पाउडर और नमक मिलाकर रख दें। इन्हें कम से कम दो घंटे के लिए छोड़ दें, फिर इसका पानी निचोड़ लें। अब इनकी सूखी सब्जी बनाकर तैयार करें। तो आज की ये जानकारी आप सभी लोगों को कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। अगर ये जानकारी आप सभी लोगों को अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।